बिग बॉस पाँच में बत और कंटेस्टेंट नजराई महक चायल बॉलिवुड एक ट्रेस अमीशा पटेल की भाभी बनने जा रही है। अचीत में अश्मित ने बताया मैंने महक को कभी नहीं बताया कि मैं अपने साथ रिंग लेकर चलता हूँ। हम उसके परिवार से नहरोवी में मिलने वाले थे। इसके अलावा मैं उसे पैरिस में प्रपोज करना चाहता था। लेकिन किसी वज़े से ऐसा नहीं हो सका। हम मर ये उसे प्रपोज करने का सोचा। लेकिन उस रात उसने डेजर्ट की मांग नहीं की। इसलिए मैंने कुछ सोचा और वेटर को चौकलेट में कुछ स्ट्रॉबेरी लाने को कहा। इसके बाद मैंने रिंग को स्ट्रॉबेरी के साथ प्लेट में रख दिया और उपर से बा इसलिए हम थोड़ी देर के लिए रुख गए फिर अश्मित ने घुटनों पर बेट कर मुझे प्रपोज किया इस दोरान पूरा रेस्तरा हमें चीर कर रहा था यह बहुत ही रोमांटिक अंदाज था हम मेरे पेरेंस से मुलकात कर जल्दी ही शादी की तारीख फाइनल शादी के सवाल पर अश्मित ने कहा उमीद है कि 6 महीने के अंदर हमारी शादी हो जानी चाहिए मैं अबरोड में डेस्टिनेशन वेडिंग चाहता हूँ जबकि मेरे के पेरेंस चाहते हैं कि सेरे मनी इंडिया में हो इस पर मेहक ने कहा मैं उसके साथ हूँ वह मुझ से ज श्मित पिछले 12 साल से एक दूसरे के साथ हैं हाला कि उनका प्यार लाइम लाइट में पहली बार 2015 में रियलेटी शो पावर कपल के दौरान आया दिलचस्प बात यह है कि दोनों ही बिग बॉस के कंटेस्टेंट रह चुके हैं अश्मित जहां बिग बॉस 4 2010 में टॉप 10 म पावर कपल में दिखाई दिये थे इसके बाद सेवे पर्दे से गायब हैं उन्होंने इंतहां 2003 मर्डर 2004 और जयन हो 2014 जैसी फिल्मों में काम किया है बात महकी करें तो वे अंजान 2005 वांटेड 2009 और करार दडील 2014 जैसी फिल्मों में नजर आ चुकी हैं टीवी पर वे आखरी एक बार कवच काली शक्तियों से में अहम रोल करती नजर आई थी